Hello friends, good morning all of you. Myself Sweta. Dear students, today I will teach you English. Now start our class. Students, today we will study third class of English. तो स्टूडेंट्स, आज मैं क्लास थ्री के लिए इंग्लिश लेके आई हूँ। इंग्लिश का वीडियो है ये आप लोग का, और ये चैप्टर फोर का मैं वीडियो लेकर आई हूँ आज। और चैप्टर फोर जब आप लोग का मैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, और यहाँ पे ये क्वेश्चन आंसर है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन है। तो आज आप लोग का जब ये आप लोग को मैं कंप्लीट करा दूंगी तो आज आप लोग का एफ ए वन का जो सिलेबस है क्लास थ्री का एफ ए वन का सिलेबस चैप्टर वन से लेकर के चैप्टर फोर तक था, तो वो आज आप लोग का कंप्लीट हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स, ये कंप्लीट कराने के बाद आप लोग को मैं होमवर्क दूंगी कि चैप्टर वन से लेकर के चैप्टर फोर तक का आप लोग को फेयर कंप्लीट करके रखना है, और फेयर करना है ओनली क्वेश्चन आंसर का, ठीक है। तो आप लोग को ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, टिक द करेक्ट है, फिल इन द ब्लैंक्स है, ट्रू फॉल्स है, तो ये सबका आप लोग को क्या करना है, फेयर नहीं करना है। तो आप लोग को ओनली यहाँ देखिए क्वेश्चन आंसर का क्वेश्चन लिखना है ऊपर में, फिर आंसर लिखकर चैप्टर वन से लेकर के चैप्टर फोर तक का आप लोग को फेयर कंप्लीट करके रख लेना है। तो स्टूडेंट्स आइए आज के क्लास स्टार्ट करते हैं हम लोग। वन नंबर है, ए है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का, ए है tick the correct option, option को टिक करना है जो करेक्ट होगा। तो ए है tick the correct option. One है Nisha's family was going to, Nisha की फैमिली कहाँ जा रही थी, तो विलेज। टू है the big houses in the village have, big जो हाउसेस यानी कि विलेज में जो बड़े बड़े घर होते हैं उनके क्या होते हैं, तो टाइल्ड रूफ यानी कि छत वाले, ये क्या छत वाले रूफ होते हैं, छत होते हैं, ठीक है, यानी कि झोपड़ी नहीं होती है, बड़े बड़े घरों में क्या होते हैं, छत होते हैं। Third, uncle and aunty use to work, uncle और आंटी जो है वो वर्क कहाँ करते हैं, तो एट अ फार्म, यानी वो खेतों में वर्क करते हैं। देखिए फोर है बिहाइंड अंकल हाउस से हाउस देयर वेयर, अंकल के हाउस के बिहाइंड में क्या था, तो स्टूडेंट्स मैंगो ट्री तो था नहीं, तो मैंगो ट्री के बारे में सोचना ही नहीं है आप लोग को। यहाँ देखिए बी और सी बचा, ठीक है, तो बी में है टू नीम ट्रीज यानी कि दो नीम का पेड़ भी था और अ वेल एक कुआं भी था। तो स्टूडेंट्स आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना है, अगर यहाँ पे वॉज रहता तो यहाँ ए वेल रहता, क्योंकि वॉज जो है वो एक सिंगुलर के लिए यूज किया जाता है, तो ये ए वेल जो है वो क्या है, सिंगल है, ठीक है, तो ये रहता। लेकिन यहाँ वेयर है तो वेयर प्लूरल के लिए यूज होता है, यानी टू नीम ट्रीज, तो यहाँ पे टू नीम ट्रीज को टिक करना है। फिफ्थ नंबर है uncle drove the children home in a, uncle जो थे वो बच्चों को घर क्या चीज से ले जाने वाले थे, तो ट्रैक्टर से, ट्रैक्टर को टिक करना है।
तो students multiple choice question complete हो चुका है। अब हम लोग क्वेश्चन आंसर को कंप्लीट करेंगे। तो क्वेश्चन आंसर है one number, why was Nisha so excited? Nisha जो थी वो काफ़ी एक्साइटेड क्यों थी? बहुत एक्साइटेड क्योंकि because they going to visit a village, क्योंकि वो विलेज जा रही थी क्या करने, घूमने। टू नंबर है what did Kapil ask his mother? Kapil जो था वो अपने मम्मा से क्या पूछा? तो do uncle and aunty go to office like papa and you? क्या अंकल और आंटी जो गांव में रहते हैं, जो विलेज में रहते हैं, क्या वो आप और पापा की तरह ऑफिस जाते हैं? Third, what kind of house houses were there in the village? Village में कौन कौन से काइंड्स के हाउसेस रहते हैं, किस किस तरह के घर हैं? तो big houses with tiled roof, जो बड़े घर हैं वो छत वाले होते हैं, एंड स्मॉल हाउसेस भी क्या चीज़ विथ स्मॉल हाउसेस कैसा रहता है? तो thatched roof. Thatched roof means क्या होता है? तो जो गांव में होते हैं ना झोपड़ी या, या फिर झोपड़ी का जो घर होता है, जो खपड़ा का घर होता है, उसको दैटचेड रूफ बोलते हैं, ठीक है। फोर है why did the people of the village gather? People जो थे विलेज के वो काफ़ी भीड़ क्यों करते थे? तो the to listen the stories, story सुनने के लिए, यानी कि उसके दादाजी से स्टोरी सुनने के लिए वो भीड़ करते थे ज़्यादा विलेजर्स। फिफ्थ नंबर है why did Nisha's uncle say that the tractor would not go through the fields? Nisha जो निशा जो थी वो अपने निशा जो थी वो अपने अंकल से बोली थी कि अंकल अंकल आप मुझे निशा और ये कपिल जो थे काफ़ी खुश हुए थे कि हम लोग ट्रैक्टर से घर जाएंगे, तो वो लोग को तो खेत देखना था, तो बोले कि क्या आप अपने फील्ड से होकर हमें ले जाइएगा? तो अंकल क्या क्यों नहीं लेके गए? Because it might spoil the crops, क्योंकि उन्हें लगा कि जो क्रॉप्स था यानी जो अनाज था, जो फसल था वो बर्बाद ना हो जाए, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आप लोग का ये चैप्टर फोर भी कंप्लीट हो चुका है। तो आप लोग का चैप्टर फोर जो है यानी कि क्लास थ्री का वन से लेकर फोर तक का एफ ए वन का सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। तो स्टूडेंट्स आप लोग अपना होमवर्क कंप्लीट कीजिएगा। होमवर्क में क्या था? तो वन से लेकर फोर तक का फेयर करना था, ओनली क्वेश्चन आंसर। तो स्टूडेंट्स हम लोग मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप इंग्लिश ग्रामर का क्लास कराऊंगी आप लोग को।